नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ मज़े में होंगे। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी वीरांगना के बारे में जिसने अपना सिर काटकर उपहार स्वरूप दान में दे दिया। दोस्तों, आप सब जानते हैं हमारे देश में बहुत ही वीरांगनाएं हुई हैं जिनके नाम से उनके दुश्मन थर थर कांपते थे। उन वीरांगनाओं में इतना तेज और आत्मबल था कि वो कुछ भी कर सकती थी। भारत में एक राज्य है राजस्थान। राजस्थान केवल एक राज्य का नाम ही नहीं है, बल्कि अपने आप में वीरता और शौर्य की एक लंबी कहानी का संग्रह भी है। इसी राज्य में एक वीरांगना हुई है जिसका नाम है हाड़ी रानी। क्या आप जानते हैं राजस्थान खासकर मेवाड़ के स्वर्णिम इतिहास में हाड़ी रानी को विशेष स्थान दिया गया है। इतना ही नहीं, इनके वीरता और बलिदान से प्रभावित होकर इस वीरांगना के नाम पर राजस्थान पुलिस में एक महिला बटालियन का गठन किया गया है जिसका नाम है हाड़ी रानी बटालियन। बात उन दिनों की है जब मेवाड़ पर महाराणा राज सिंह का शासन था। इनके सामंत सलूम्बर के राव रतन सिंह थे। हाड़ी रानी बूंदी के हाड़ा शासक की बेटी थी, जिनकी शादी राव रतन सिंह के साथ हुई थी। रानी के विवाह को मात्र सात दिन ही हुए थे। अभी उनके हाथों की मेहंदी भी नहीं छूटी थी कि उनके पति को युद्ध में जाने का फरमान आ गया। महाराणा राज सिंह ने राव रतन सिंह चुंडावत को दिल्ली से औरंगजेब की सहायता के लिए आ रही अतिरिक्त सेना को रोकने का निर्देश दिया था। राव रतन सिंह ने अपनी सेना को युद्ध की तैयारी के आदेश तो दे दिए, लेकिन वे रानी से इतना प्रेम करते थे कि उन्हें छोड़कर जाना नहीं चाहते थे। ये बात जब रानी को पता चली तो उन्होंने खुद आकर रतन सिंह जी को युद्ध में जाने के लिए तैयार किया और विजय की कामना करते हुए उन्हें विदा किया। रतन सिंह जी अपनी सेना लेकर तो आगे बढ़ गए, लेकिन वो हर पल अपनी रानी के बारे में ही सोच रहे थे कि कहीं उनकी पत्नी उन्हें भूल ना जाए। जब उनसे किसी भी प्रकार से रहा नहीं गया तो उन्होंने आधे मार्ग से ही पत्नी के पास एक संदेशवाहक भेज दिया। पत्र में लिखा, प्रिय, मुझे भूल मत जाना, मैं लौट कर आऊँगा, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है, अपनी कोई प्रिय निशानी भेज देना। ये पत्र लिखकर उन्होंने संदेशवाहक को अपनी रानी हाड़ी के पास भेज दिया। पत्र पढ़कर रानी सोच में पड़ गईं। अचानक उनके मन में एक विचार आया। उन्होंने संदेशवाहक से कहा, मैं तुम्हें अपनी अंतिम निशानी दे रही हूँ, इसे थाल में ढककर मेरे पति तक पहुँचा देना, किंतु याद रखना उनके सिवा इसे कोई और ना देखे।
हाड़ी रानी ने पत्र में लिखा, प्रिय, मैं तुम्हें अपनी अंतिम निशानी भेज रही हूँ, तुम्हें मेरे मोह के बंधनों से आज़ाद कर रही हूँ। पत्र संदेश वाहक को देकर हाड़ी रानी ने अपनी कमर से तलवार निकाली और एक ही झटके में अपना सिर धड़ से अलग कर दिया। संदेश वाहक स्वर्ण थाल में हाड़ी रानी के कटे सिर को सुहाग के चूनर से ढककर भारी मन से युद्ध भूमि की ओर दौड़ पड़ा। उसने जाकर जब थाल रतन सिंह को दिया तो उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उनके मुख से केवल इतना ही निकला, रानी ये तुमने क्या कर डाला। अपने प्यार में दिग्भ्रमित हुए पति को कर्तव्य की ओर मोड़ने और एक सैनिक का फर्ज निभाने के लिए रानी द्वारा लिया गया निर्णय सदा के लिए अमर हो गया। उसके बाद राव रतन सिंह जी इस प्रकार लड़े, इस प्रकार लड़े कि उन्होंने औरंगजेब की सेना को परास्त कर दिया। अब आप लोग समझ सकते हैं वो क्या वीरांगना थी जिन्होंने सिर्फ अपने पति के लिए अपने प्राणों की बलि दे दी। अब आप लोग सोच सकते हैं क्या आज के समय में ऐसी नारी की कल्पना भी संभव है जो अपने पति के लिए प्राणों की बलि दे दे। तो दोस्तों, आप लोगों को हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। इसी प्रकार के और अधिक फैक्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे YouTube video channel factscreatorji को और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। धन्यवाद दोस्तों।